हेलो एवरीवन, आज है 18 जनवरी और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे Tata Power के बारे में। Tata Power का जो शेयर है ये 245-250 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। हल्की सी हल्की सी छोटी सी गिरावट आज कह सकते हो कि यहाँ पर देखने को मिली है, लेकिन एक बहुत बड़ी खबर भी आई है जो Tata Power के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट भी है। और डेफिनेटली Tata Power में देखा जाए तो कुछ दिनों से या फिर कह लोगे भैया कुछ महीनों से बहुत सारी खबरें चल रही है, चाहे अलग-अलग प्रोजेक्ट इनको मिल रहे हो या फिर भैया चार्जिंग स्टेशन सेटअप करने की बात हो, Tata Power हर किसी में लीड कर रहा है। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि खरीदारी के मौके हैं कि नहीं, क्योंकि जिस लेवल पे ट्रेड कर रहा है वो लेवल एक प्रॉफिट बुकिंग का लेवल है। वहां पर पहुंचने के बाद कई बार इसने गिरावट दिखाई है, छोटी सी गिरावट, अगेन मैं कह रहा हूं कोई बहुत बड़ा गिरावट नहीं आई, हल्की सी गिरावट जरूर दिखाई है इस लेवल पर पहुंचने के बाद, तो उसी के बारे में डिस्कस भी करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Tata Power का जो शेयर है ये 245-250 रुपए के आसपास ट्रेड कर रहा है। पिछले एक महीने में अगर देखा जाए तो पिछले एक महीने में यहाँ पर 15% का ग्रोथ है। 209 रुपए से शेयर लगातार ऊपर की तरफ भाग रहा है, दौड़ रहा है, रुकने का नाम नहीं ले रहा है। ये बहुत अच्छी बात है। लेकिन एक साल का अगर हम ग्राफ देखेंगे तो एक साल में ग्रोथ तो है, शानदार ग्रोथ है, बढ़िया ग्रोथ है, लेकिन जिस लेवल पर है, देखिए इससे पहले भी 255 के करीब पहुंचा था, वापस टूट के ये 200 रुपए तक पहुंच गया, फिर तेजी दिखाई और ये पहुंचा वापस 250 रुपए के करीब, फिर ये नीचे की तरफ आया 209 के करीब, फिर वापस अभी उसी लेवल पर पहुंच रहा है। तो दो बार इस लेवल से ये टूट चुका है। हल्का सा रेजिस्टेंस आप जरूर कह सकते हो इस लेवल के ऊपर। अगर इसको तोड़ दिया तो भैया और ऊपर जाएगा, लेकिन अगर नहीं तोड़ पाया, नहीं सस्टेन कर पाया तो दोबारा आपको 225 से 230 रुपए तक भी जाता हुआ ये नजर आ सकता है। एक साल में अच्छा ग्रोथ है, 200% का ग्रोथ है। और अगेन मैं कह दूं, देखो ऐसे जो चार्ट्स है वो इससे पहले भी बने हैं। अगर मैं आपको 3 साल का ग्राफ दिखाने की कोशिश करूं तो पिछले 3 साल में 225% का ग्रोथ है। देखेंगे शेयर 27 रुपए का था, कोरोना काल जब आया था, पहली बार जब कोरोना आया था शेयर 27 तक गया था, और तब से लेकर अब तक मेरी बाइंग की रिकमेंडेशन हर बार रही है। और मैंने एक चीज हमेशा कहा है, ट्रेडिंग नहीं इन्वेस्टमेंट करो। यहाँ पर 30 रुपए की बाइंग है, 100 रुपए पर पहुंच गया, ये मत सोचो कि मैं प्रॉफिट लेके निकल जाऊं, बने रहो यहाँ पर। 100 का 200 भी होगा, ये 200 का 250 भी होगा, लेकिन जब इसने 250 क्रॉस किया, ठीक है, और आप देखिए बहुत कम वक्त में इसने एकदम से शार्प तेजी दिखाई, तो जाहिर सी बात है अब लंबा वक्त बिताएगा ये यहाँ पर, क्योंकि इससे पहले जब ये आग बढ़ रहा था तो देखिए एकदम धीरे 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 लेकिन ऊपर की तरफ जा रहा था, तो एक अच्छे संकेत थे यहाँ पर। लेकिन जब एक शार्प तेजी आ गई तो जाहिर सी बात है वैसे शार्प जो प्रॉफिट बुकिंग होगी, गिरावट कह लो, प्रॉफिट बुकिंग कह लो, वो देखने को मिलेगी, और वो बाद में थोड़ी बहुत मिली भी सही।
अभी मुझ, मैंने लंबे समय से कह रहा हूँ कि मुझे लगता है कि 200 और 250 के बीच में ये झोले खाएगा आने वाले कुछ दिनों के लिए, और उसके बाद एक अच्छा सपोर्ट लेके ब्रेकआउट देगा और तब ये ऊपर जाएगा। और अभी के लिए मुझे लगता है कि 250 रुपये खरीदारी के लिए अच्छा लेवल नहीं है। रीज़न ये है कि देखो, आप तब कभी भी बाई नहीं करना चाहिए जब ये भैया ऊपर की तरफ बैठा हो, उस लेवल पर जहां पर इससे पहले भी गिरावट देखने को मिली है, वहां पर कभी बाइंग नहीं करनी चाहिए। अगर ये टूट कर आपको दो सौ रुपये से दो सौ दस रुपये के बीच में मिलता है तब इसको छोड़ना नहीं चाहिए, तब खरीदारी करने के मौके होते तब नहीं छोड़ना चाहिए, तब फिर डरना नहीं चाहिए कि नहीं अब ये 200 के नीचे जाए तब मैं खरीदूंगा, तब वो नहीं जाने वाला है। तो हमेशा एक चीज़ को याद रखो, जब भी कोई बड़ा ब्रेकआउट आता है, वहां से टूटता है शेयर, तो इसको चार्ट को पढ़िए, चार्ट को एनालाइज करिए कि पहले कहाँ पे सपोर्ट था, पहले कहाँ पे रेजिस्टेंस था, उस चीज़ को एनालाइज करिए। लार्ज कैप शेयर है, 78,900 करोड़ से भी ज़्यादा का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम्स की बात करें तो 1.5 करोड़ से भी ज़्यादा के वॉल्यूम से बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड भी हो रहे हैं। दिसंबर क्वार्टर में काफ़ी कुछ बदला है। प्रमोटर तो चलो 46.86% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं, लेकिन FIs mutual fund insurance company ने बड़ी बिकवाली करी है, उसमें भी म्यूचुअल फंड्स ने भाई साहब बड़े धोखे दिए हैं। 8.30% की होल्डिंग 4.48% की आ चुकी है, बहुत बड़ी बिकवाली म्यूचुअल फंड ने करी है। एफआईएल्स की 11.06% की होल्डिंग 10.84% पर आ चुकी है। इंश्योरेंस कंपनी की 10.93% की होल्डिंग 10.83% पर है। मतलब बड़े फंड हाउसेस ने दिसंबर क्वार्टर में बिकवाली करी और वो भी बड़ी वाली बिकवाली, छोटी मोटी बिकवाली नहीं है, बड़ी बिकवाली है। यहाँ पर देखा जाए तो आपको अच्छा डिविडेंड पे कर ही रहा है, लेकिन साथ में एक बड़ी खबर आई है उत्तर प्रदेश से। Tata Power ने वहां पर सोलर प्लांट को लेकर जो 100 मेगावाट का भैया प्रोजेक्ट इनको मिला है, जो कि बहुत अच्छी बात है। आप देख सकते हैं कि Tata Power said on Monday that its subsidiary Tata Power Renewable Energy has commissioned 100 megawatt of solar project in, in Uttar Pradesh. As much as 50 megawatts of the plant have been built in Prayagraj, while the remaining capacity has been set up in Banda. तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि the solar plant are expected to generate more than 221 million units of electricity every year. तो अच्छी बात है। और देखो कई सारे प्रोजेक्ट इनको मिले हैं और इनकी जो रिन्यूएबल की जो कैपेसिटी हो चुकी है वो भैया 1855 मेगावाट की कैपेसिटी हो चुकी है। विंड पावर की कई सारी कैपेसिटीज है। पोर्टफोलियो की अगर हम बात करें तो यहाँ पर टोटल पोर्टफोलियो जो है, सोलर का पोर्टफोलियो जो हम बात कर रहे हैं वो 2123 मेगावाट का है। इसमें से विंड पावर कैपेसिटी 932 मेगावाट है और 1855 मेगावाट रिन्यूएबल एनर्जी कैपेसिटी है। तो कंपनी भैया आने वाले समय में जो ग्रीन एनर्जी की हम बात कर रहे हैं उसमें सबसे ज्यादा तेजी से यही कंपनी आगे बढ़ रही है। Company aim to increase the share of green energy in its power generation portfolio to 80%।
मतलब अभी जो भी इलेक्ट्रिसिटी ये लोग प्रोड्यूस कर रहे हैं उनका मकसद है कि फाइनेंशियल ईयर 2030 तक इसको 80% तक किया जाए, जो सारी रिन्यूएबल एनर्जी के सोर्स से ही चीज़ें यहाँ पर चलेगी। और ये बहुत ही अच्छा इनिशिएटिव है और और जो इन्वेस्टर्स होते हैं वो इसका welcome भी करते हैं। यहाँ पर एक और चीज़ भी है, वो है भैया इनके इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए जो चार्जिंग स्टेशन ये लोग सेटअप करते हैं। Tata Power ने 1400 वॉल माउंटेड इंस्टॉल कर दिए हैं यहाँ पर 50 fast chargers for electric vehicles in Delhi NCR. तो अच्छी बात है भैया, कंपनी जो है वो इलेक्ट्रिसिटी के मतलब जो चार्जिंग जो है इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए भी काफ़ी तेज़ी से काम कर रही है और आने वाले दौर में Tata Power ही यहाँ पे लीड करने वाली है। कंपनी बहुत अच्छी है, अगर मैं कह रहा हूँ कंपनी बुरी नहीं है, लेकिन जिस प्राइस पे अभी बैठा ये है, ये ढाई सौ रुपये का प्राइस, वो मुझे लगता है कि वो प्रॉफिट बुकिंग वाला प्राइस है। वहां पर फ्रेश एंट्री करना रिस्क है, वो यहाँ से रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है यहाँ पर ढाई सौ रुपये का लेवल जो है। इसीलिए 20% आपको according to money money control लोग बेचने की बात कर रहे हैं, बाकी सब लोग खरीदने की और होल्ड करने की सलाह जरूर दे रहे हैं। रेवेन्यू डेफिनेटली इनके अच्छे हैं और इवन 2022 में इनके 40,000 करोड़ तक के रेवेन्यू देखने को मिलेंगे। और जो प्रॉफिट्स हैं जो अब तक बहुत कम थे, 611 करोड़ का प्रॉफिट था 2021 में, अब वो 1600 करोड़ होगा, क्योंकि दो क्वार्टर के जो रिजल्ट्स आए उसमें ऑलरेडी 800 करोड़ से भी ज़्यादा के उन्होंने प्रॉफिट कमा लिया है। तो इसी रफ्तार से अगर बढ़ेंगे भी तो भाई साहब 1600 करोड़ का अब तक का सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट कंपनी रिकॉर्ड कर सकती है। देखो कंपनी में सब कुछ बढ़िया चल रहा है, सब कुछ अच्छा चल रहा है, लेकिन एक चीज़ ये होती है कि भाई साहब थोड़ा महंगा तो हो चुका है। ये 27 का शेयर इतना ऊपर उछला है और खास करके पिछले दो पिछले 4-5 महीनों में जो तेज़ी इसने दिखाई है वो काफ़ी बड़ी तेज़ी है। तो यहाँ से मुझे लगता है कि ढाई सौ रुपये का जो लेवल है वो एक रेजिस्टेंस वाला लेवल है, वहाँ से फ्रेश एंट्री लेना मुझे लगता है कि थोड़ा सा महंगा होगा और वहाँ से रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है। और इसीलिए आप देखेंगे कि खरीदारी करने का सही मौका नहीं है, क्योंकि शायद ओवरबोर्ड जोन में ये कहना है टिकर टैप का। हालांकि कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, अच्छा डिविडेंड पेइंग शेयर जरूर है, हालांकि लॉन्ग टर्म में अच्छा पैसा बनाकर नहीं दिया है, बैंक एफडी जितना भी नहीं दिया। रीजन ये है कि पावर कंपनी अब तक फोकस में थी ही नहीं। पावर कंपनी अभी पिछले एक डेढ़ साल से अच्छे खासी फोकस में आई है, जब से इलेक्ट्रिक व्हीकल्स की चर्चा शुरू हुई है। वरना 10 साल का अगर आप देखोगे तो भाई साहब ये स्टेडी था, तेजी अभी आई है यहाँ पर, पिछले एक डेढ़ साल में तेजी आई है यहाँ पर, वरना अब तक यहाँ पर कुछ नहीं था। ये जो शेयर है ये मुर्दा पड़ा हुआ शेयर था, Tata Power, कोई बात तक नहीं कर रहा था। आज हर कोई इसकी इसी की ही बात कर रहा है। क्यों? क्योंकि अब धीरे धीरे हर एक दशक ऐसा होता है जहां पर भैया बिजनेस जो होता है वो चेंज होते हैं हमेशा। कौन सा बिजनेस फोकस में रहने वाला है, इन्वेस्टर कहाँ ज़्यादा पैसा लगाने वाले हैं, तो यहाँ पर जो पावर कंपनी है वो वो ज़्यादा फोकस में रहने वाली है। आज हर कोई उसी के पीछे पागल हो रहा है।
इवन मुकेश अंबानी भी भैया रिन्यूएबल एनर्जी में घुसने वाले हैं, ठीक है, वो भी 75,000 करोड़ के इन्वेस्टमेंट के साथ। अदानी ने तो भैया पूरा का पूरा धागा ही खोल दिया है, हर हर जगह से देखो अदानी ही वहाँ पे पड़ा हुआ है। और टाटा मुझे लगता है कि अच्छी कंपनी है, बेहतरीन कंपनी है, और लेकिन फिर भी ढाई सौ रुपये खरीदारी का लेवल मुझे पसंद नहीं आता है, क्योंकि यहाँ पर रिस्क ज़्यादा है, रिवॉर्ड कम है। अगर ये दो सौ बीस रुपये के आसपास मिलता है तो वहाँ पर मौके बनेंगे बाइंग के। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूँगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर अगर पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Tata Power के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.